Hello students, welcome back to our YouTube channel Sarvesh study. बच्चों, आज हम आप सभी के लिए यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आए हैं, जो कि कक्षा 10 के विज्ञान विषय से संबंधित प्रश्न हैं। और बच्चों, ये सभी प्रश्न बहुविकल्पीय प्रश्न हैं और ये सारे प्रश्न मैंने पिछले साल के जो भी पेपर्स हुए हैं बोर्ड परीक्षा के, उनसे निकाले हुए प्रश्न हैं, मतलब उनसे छाट छाट के हम इसको बनाए हैं। तो यहाँ पे आज हम इसको हल कराएंगे। तो जो भी हमारे बच्चे कक्षा 10 का बोर्ड परीक्षा देने जा रहे हैं, उन सभी बच्चों से ये अनुरोध है कि वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप नहीं करेंगे, वीडियो को एंड तक देखेंगे, ताकि जो भी प्रश्न हम यहाँ पे करा रहे हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ सके, उसका कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ सके। और जो भी बच्चे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे, ताकि इस तरह की महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो बच्चों, हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलते हैं क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है कि कॉपर से अधिक सक्रिय धातु है, कौन सी धातु है जो कॉपर से ज़्यादा सक्रिय है? तो बच्चों, हमने यहाँ पे बताया था, एक रिएक्टिविटी सीरीज बताया था, मतलब कि सक्रिय धातुओं की श्रेणी बताई थी, जिसमें हमने सबसे अधिक जो क्रियाशील धातु बताई थी वो बताई थी पोटेशियम बताई थी हमने, और उसके बाद हमने सोडियम बताया था, फिर कैल्शियम बताया था, फिर मैग्नीशियम बताया था, फिर एल्यूमिनियम बताया था और फिर उसके बाद जिंक बताया था। मतलब कि इस तरीके से हमने एक श्रेणी बताई थी, आपको याद होगा। तो यहाँ पे बच्चों अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो आयरन जो दिया है, जिंक दिया है, मैग्नीशियम, ये तीनों ही कॉपर से ज़्यादा सक्रिय धातुएं हैं, क्योंकि जो हमारा कॉपर होता है वो हाइड्रोजन से भी कम सक्रिय होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये तीनों तीनों जो धातुएं दी हैं वो सभी कॉपर से ज़्यादा सक्रिय हैं। तो हमारा यहाँ पे आंसर कौन सा होगा, सही उत्तर हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन डी होगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है बच्चों, तो हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया है बच्चों, कोयले का दहन किस प्रकार की अभिक्रिया है। बच्चों हमसे पूछ रहा है कि जब हम कोयले का दहन करते हैं, जलाते हैं, तो वो किस प्रकार की अभिक्रिया को प्रदर्शित करता है। बच्चों यहाँ पे जो सही उत्तर होगा वो होगा हमारा संयोजन तथा ऑक्सीकरण। ये उत्तर हमारा सही क्यों होगा, इसको भी हम देख लेते हैं, हम रीजन पता कर लेते हैं, मतलब कि क्यों ऐसा हम हम ये वाला उत्तर क्यों लगा रहे हैं, इसको भी समझ के चलेंगे तभी हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा बच्चों। तो कोयले को जब दहन किया जाता है, इसका मतलब क्या है कि हम कार्बन को जलाते हैं, मतलब ऑक्सीजन से रिएक्शन कराते हैं, तो ये क्या बनता है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है, CO2 बनता है। और आप देखो कि अभिकारक की तरफ दो तरह के अभिकारक आपस में संयोग कर रहे हैं और एक सिंपल, एक सिंगल उत्पाद बना रहे हैं, एक अकेला उत्पाद बन रहा है। तो हमने बताया था कि जब भी हमारा दो अभिकारक आपस में संयोग करते हैं और एक अकेला उत्पाद बनाते हैं तो वो संयोजन अभिक्रिया कहलाती है या फिर योगात्मक अभिक्रिया कहलाती है। तो यहाँ पे संयोजन हो गया। और ऑक्सीकरण कैसे हो रहा है, तो हमने ऑक्सीकरण के लिए बच्चों पढ़ाया था कि जब भी किसी भी एलिमेंट में या किसी भी अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ती है, किसी भी तत्व या किसी भी अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ती है, तो ऑक्सीजन का जुड़ना, जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। तो यहाँ पे ऑक्सीकरण भी हो रहा है, कार्बन का ऑक्सीकरण हो रहा है और वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस में परिवर्तित हो जा रहा है। तो यहाँ पे बच्चों जो हमारा सही उत्तर होगा वो कौन सा होगा, वो होगा हमारा पहला जो विकल्प है, संयोजन तथा ऑक्सीकरण। ठीक है बच्चों, हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा क्या दिया है बच्चों, ध्यान से देखिएगा आप। किसी क्रियाशील धातु की तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया कराने पर कौन सी गैस निकलती है। कह रहा है कि कोई क्रियाशील धातु का अगर हम तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया कराते हैं तो कौन सी गैस यहाँ पे निकलती है। हम अभिक्रिया देख लेते हैं। मान लो हमारे पास एक क्रियाशील धातु है, हमने मैग्नीशियम को ले लिया और मैग्नीशियम की अभिक्रिया हम तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से कराएंगे बच्चों, तो यहाँ पे हमारे कौन सी गैस मिलेगी वो हमसे पूछ रहा है। तो यहाँ पे हमारा क्या क्या बन जाएगा, मैग्नीशियम सल्फेट बन जाएगा बच्चों, और क्या बनेगा इसी के साथ साथ हमारा हाइड्रोजन गैस निकलेगी बच्चों। तो यहाँ पे आपको कौन सा आंसर लगाना है ये आपको समझ में आ गया होगा, हमारा कौन सा आंसर सही होगा। हाँ, ये वाला जो हाइड्रोजन दिया है ये हमारा सही विकल्प है। ठीक है बच्चों, तो किसी भी तनु मतलब किसी भी क्रियाशील धातु की जब हम तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया कराते हैं तो कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस निकलती है। ठीक है बच्चों, हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया है बच्चों, कह रहा है कि चिप्स बनाने वाले चिप्स की थैली में कौन सी गैस प्रयुक्त कर देते हैं ताकि उनसे उपचयन न हो सके। बच्चों कह रहा है कि चिप्स जो बनाते हैं कंपनी में, वो चिप्स की थैली में कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं ताकि उपचयन नहीं होता है। उपचयन न होने का मतलब क्या है कि वो जो चिप्स पैकेट में रहता है उसकी जो ए, मतलब कि स्मेल होती है वो ख़राब नहीं होती है। तो कौन सी गैस उसमें मिलाई जाती है बच्चों, नाइट्रोजन गैस मिलाई जाती है बच्चों। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो कौन सा होगा, नाइट्रोजन होगा। ठीक है बच्चों, हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला जो प्रश्न है बच्चों वो ये है, कह रहा है कि जिंक की तनु H two S O four से क्रिया कराने पर कौन सी गैस निकलेगी। कह रहा है कि जिंक जो धातु है उसकी जब क्रिया हम तनु H two S O four से कराएंगे तो कौन सी गैस निकलेगी। इसके पहले अभी प्रश्न आया था बच्चों की जब किसी भी क्रियाशील धातु की तनु H two S O four से क्रिया कराई जाती है तो कौन सी गैस निकलती है, वहाँ पे हाइड्रोजन गैस आई थी। और जिंक भी हमारा एक क्रियाशील धातु है, तो अगर हम जिंक की क्रिया कराते हैं तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से तो यहाँ पे हमारा जो बनेगा उत्पाद वो क्या बनता है बच्चों, हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमारा Z N S O four बनता है, जिंक सल्फेट बनेगा। और हमारी कौन सी गैस निकलेगी यहाँ पे, फिर से हाइड्रोजन गैस निकलेगी। मतलब इसका जो सही उत्तर होगा ना बच्चों वो कौन सा होगा, यहाँ पे एच टू होगा। ठीक है, एच टू का मतलब हाइड्रोजन गैस होगा। ठीक है बच्चों, हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया है मैग्नीशियम का वायु में जलना है। मैग्नीशियम का वायु में जलने का मतलब क्या है कि जब हमारा मैग्नीशियम जो है वो वायु में जलने का मतलब है कि वायु से ये अभिक्रिया करेगा ऑक्सीजन से और ये क्या बनाएगा, मैग्नीशियम का ऑक्साइड MgO बना लेगा बच्चों। इसका मतलब क्या है कि ऑक्सीजन यहाँ पे जुड़ रहा है बच्चों, तो ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। इसका मतलब जो हमारा यहाँ पे सही विकल्प होगा वो कौन सा होगा, तीसरा वाला ऑक्सीकरण। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है स्क्रीन पे बच्चों हमारा, इसमें दिया है कि विद्युत लैंपों के तंतुओं के निर्माण में प्रायः एकमात्र टंगस्टन का ही उपयोग किया जाता है, क्योंकि कह रहा है कि जब हम भी हम विद्युत लैंप के तंतु का निर्माण करते हैं तो उसमें हम टंगस्टन का ही उपयोग क्यों करते हैं बच्चों। तो आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो हम बता देते हैं कि जो बच्चों टंगस्टन होता है उसका जो गलनांक होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। और टंगस्टन का प्रयोग हम इसलिए करते हैं ताकि जो उसका तंतु रहे, जो भी लैंप में तंतु लगा है बल्ब में, वो जल्दी पिघले ना, जिससे जो हमारा बल्ब है काफ़ी समय तक चलता रहे और प्रकाश हमको प्रदान करता रहे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा, मतलब जो सही उत्तर होगा बच्चों यहाँ पे, वो कौन सा होगा, पहला दिया टंगस्टन का गलनांक तथा प्रतिरोध बहुत कम होता है, ये हमारा नहीं होगा। हमारा जो सही उत्तर है वो दूसरा उत्तर होगा, टंगस्टन का गलनांक तथा प्रतिरोध बहुत अधिक होता है। ठीक है बच्चों, इसकी वजह से हम इसका प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया है बच्चों हमारा स्क्रीन पे, आप देखो, कह रहा है कि किलोवाट घंटा किसका मात्रक है बच्चों। किलोवाट घंटा हमारा किसका मात्रक है, हमने बताया था ये हमारा विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। ठीक है बच्चों, हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दिया है कि निश्चित ताप पर किसी चालक के सिरों के मध्य विभवांतर उसमें प्रवाहित होने वाली धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, यह नियम है। बच्चों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसमें आपको बताना है कि यह कौन सा नियम दिया है, ये जो यहाँ पे कथन दिया है ये किस नियम का कथन दिया हुआ है बच्चों। तो यहाँ पे ये जो तीसरा विकल्प दिया है ओम का नियम, ये इसका सही उत्तर है, क्योंकि ओम के नियम में क्या बताया गया था, यही बताया गया था कि किसी चालक के सिरों पर जो विभवांतर होता है, मतलब चालक के दोनों किनारे पर, जो दोनों सिरों पर, किनारे सिरों पर जो विभवांतर होता है वो उस चालक में प्रवाहित होने वाली धारा के समानुपाती होता है। और यही यहाँ पे कथन दिया है, तो ये कौन सा नियम है, ओम का नियम है। इसका सही उत्तर तीसरा वाला होगा, ओम का नियम। हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दिया है बच्चों, ओम इंटू मीटर निम्नलिखित में से राशि का मात्रक है। किस राशि का मात्रक है ओम गुणते मीटर? ये हमारा मात्रक है प्रतिरोधकता का, और इसको हम रो से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है बच्चों, मतलब कि यहाँ पे अगर हम इसका थोड़ा सा सूत्र देखें तो सूत्र यहाँ पे इसका सूत्र क्या होगा बच्चों, एक सूत्र आया था आर बराबर रो गुणते एल बटे ए, जहाँ पे आर हमारा प्रतिरोध है और रो जो है ये प्रतिरोध प्रतिरोधकता है, ये एक तरह का नियतांक है। एल हमारा जो है वो चालक की लंबाई है और ए जो है वो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा बच्चों हमारा वो कौन सा होगा, प्रतिरोधकता का जो मात्रक होता है वो ओम इंटू मीटर होता है। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न यहाँ पे दिया है बच्चों कि सफ़ेद रंग के प्रकाश से प्राप्त सात रंगों की पट्टी को कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों, स्पेक्ट्रम कहते हैं। ठीक है, आप सभी को पता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो चौथा ऑप्शन होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न दिया है बच्चों यहाँ पे, जब प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरता है तब सबसे अधिक विचलन होता है। किसका सबसे अधिक विचलन होता है बच्चों, जो हमारा स्पेक्ट्रम बन रहा था, क्या बन रहा था, विबग्योर का, V I B G Y O R. तो इसमें आप देखोगे सात रंग होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रंग हैं। तो सबसे ज़्यादा जो विचलन होता है वो किसका होता है, वी का, मतलब कि बैगनी रंग का सबसे ज़्यादा विचलन होता है, वायलेट रंग का। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे सही जो उत्तर होगा वो सी वाला होगा, बैगनी रंग में। ठीक है बच्चों।